कहानी की शुरुआत में हम एक मोटे लौंडे को भागते हुए देखते हैं जिसका दो लड़कियां पीछा कर रही होती हैं, पर आगे जाकर वो उस मोटी गेंद को पकड़ लेती हैं, जहां मोटी गेंद की फटके 64 हो रखी थी। पता नहीं क्या करेंगी मेरे साथ। वो कहती हैं, हारे मोटी गेंद, अब कहां बच के जाएगा। फिर वो उसे आंखें बंद करके चुम्मी देने को कहती हैं और जब ये मोटी गेंद ऐसा करता है तो वो दोनों लौंडियां उसकी पैंट उतार देती हैं और जोर जोर से हंसने लगती हैं। तो मोटी गेंद गेंद फैला के वहां से भाग जाता है, जिसके बाद ये लौंडिया उसका नाम लवर बॉय रख देती हैं। अब अगले दिन जब उन दोनों लड़कियों में से एक लड़की साइकिल से बाहर जाती है, तभी एक ब्रिज पर लवर बॉय एक डंडा लेकर खड़ा होता है। आजा साली आजा, डंडा ना दे दिया तो मेरा नाम लवर बॉय नहीं। जैसे ही वो लड़की उसके पास आती है तो लवर बॉय उसकी साइकिल के टायर में डंडा फंसाकर उसे नीचे गिरा देता है और फिर लवर बॉय उसकी साइकिल को पुल से नीचे फेंक देता है और उसे भी लात मारकर पुल से नीचे गिरा देता है, जिससे वो लड़की मर जाती है। और फिर लवर बॉय मन में सोचता है, बावली गेंद चुम्मी देने की जगह कच्ची खोलेगी। ये देखकर हम समझ पाते हैं कि ये मोटी गेंद साइको है, अब ये बड़ा होकर सबको मारेगा। इसके बाद कहानी कुछ साल आगे बढ़ती है और हम चुसाटी को देखते हैं जो लैपटॉप के सामने अपने पूरे कपड़े उतार देती है। वो ऐसा इसलिए करती है क्योंकि उसे एक Girl House वेबसाइट से ऑफर मिला है, जवानी दिखाओ पैसा कमाओ। वहीं उसके डैड की 3 महीने पहले डेथ हो चुकी होती है और उसे अब बहुत पैसों की जरूरत होती है, इसीलिए वो ये काम करने को तैयार हो जाती है। फिर वो दोबारा से उस वेबसाइट को विजिट करती है और उसे पता चलता है कि एक बड़े घर में जहाँ की लोकेशन किसी को भी नहीं पता, वहाँ कई सारी लड़कियों को रखा जाएगा। साथ ही उस घर के हर एक रूम में कैमरे लगे होंगे जिससे लड़कियां जो भी करेंगी उसे लाइव दिखाया जाएगा। ये सारी बात जानने के बाद भी चुसाटी ये काम करने को तैयार हो जाती है। अगले दिन Girl House का बॉस खुद चुसाटी को लेने आता है और वो उसे सारी बात बताता है कि लड़कियां यहाँ पर क्या करती हैं और उन्हें क्या करना होता है। साथ ही वो जगह एक सीक्रेट लोकेशन पर है जिससे वहाँ कोई भी नहीं आ सकता और अगर गलती से वहाँ कोई आ भी गया तो वो घर में एंट्री नहीं कर सकता क्योंकि हर दरवाजे पर कोड लगे हैं। वहां पहुंचने के बाद Girl House का बॉस चुसाटी को वहां के सेक्रेटरी इंचार्ज से मिलवाता है। फिर वो चुसाटी को घर के अंदर ले जाता है जहां चुसाटी की मुलाकात घुसाटी नाम की एक बदनाम लौंडिया से होती है। फिर वो दोनों चुसाटी को उसके कमरे की तरफ ले जाते हैं और उस दौरान वो उसे बताते हैं कि इस वेबसाइट पर गुलाबी फिल्में के साथ साथ और भी कुछ होता है, जैसे कि कई सारे लोग यहाँ पर देखने आते हैं कि हमारे इस Girl House में लौंडिया कैसे रहती हैं। इसके अलावा बॉस कहता है कि हम सभी लड़कियों की पहचान सीक्रेट रखते हैं जिससे तुम्हें कोई भी नहीं पहचान पाएगा। अब रात में डिनर करने के बाद वहां का काम शुरू हो जाता है और आज पहली बार चुसाटी उस वेबसाइट पर लाइव आती है। शुरू में तो सब कुछ ठीक होता है पर कुछ समय बाद वेबसाइट के सभी लोग चुसाटी को ही देखने लगते हैं। ओ बेटी मौज कर दी, जिससे पहले ही दिन में चुसाटी फेमस हो जाती है और वो सभी लोगों के दिल में बस जाती है। अब हम एक गंजे आदमी को देखते हैं, ये कोई और नहीं बल्कि वही मोटी गेंद लवर बॉय होता है। ये अब बड़ा हो गया था और साथ में एक हैकर भी होता है। वो भी चुसाटी का लाइव शो देख रहा था और वो भी उसका दीवाना हो जाता है। वो चुसाटी को और दिखाने के लिए मैसेज करता है लेकिन चुसाटी उसे अगले दिन दिखाने को कहती है क्योंकि उसका टाइम खत्म हो गया होता है।
वहीं दूसरी तरफ हम दो हरामी लौंडों को देखते हैं जो चुसाटी को पहचान लेते हैं, क्योंकि उनमें से एक लड़का जिसका नाम काली चोट है वो कॉलेज में चुसाटी के साथ ही पढ़ता है। अबे तेरी, ये यहाँ पर क्या काम कर रही है? मैं साला इसे बचपन से पसंद करता हूँ और ये फ्री में इस वेबसाइट पर दुकान का गोदाम दिखा रही है। तो काली चोट का फ्रेंड कहता है बेटा तुझे उससे मिलना चाहिए, मुझे लग रहा है तुझे उससे प्यार हो गया है। अगले दिन जब चुसाटी अपनी क्लास में आती है तो कॉलेज के सारे लड़के उसे ही घूर रहे होते हैं, जैसे कि ये उसे यहीं पर ठोक दें, क्योंकि इन सभी बावली गेंदों ने चुसाटी को पहचान लिया होता है। फिर कॉलेज खत्म होने के बाद काली चोट चुसाटी के पास आता है और वो चुसाटी को कॉफी के लिए पूछता है, तो इसके लिए चुसाटी भी मान जाती है और उसे अपना नंबर भी दे देती है। घर आने के बाद चुसाटी लवर बॉय से बात करने लगती है, जहां हमें पता चलता है कि लवर बॉय चुसाटी के प्यार में पागल हो गया है। साला बचपन में तो इतना फट्टू था और जवानी में प्यार हो रहा है। सही है भाई सही है। वैसे भी आज वैलेंटाइन डे है, कोई हमें भी पटा लो। और ये मोटी गेंद उसके प्यार में इतना दीवाना हो जाता है कि वो अपने घर में जगह जगह पर चुसाटी और अपनी फोटो लगा रखी थी। फिर लवर बॉय चुसाटी को अपनी एक फोटो सेंड करता है, पर ना चाहते हुए भी वो उसे जॉनी सिंस कह देती है और लवर बॉय खुश हो जाता है। ओ तेरी बहन का, ओए तेरे भाई ने जॉनी सिंस की उपाधि ले ली। वहीं रात में चुसाटी और काली चोट साथ में कॉफी पीने जाते हैं और इनमें काफी अच्छी बॉन्डिंग भी हो जाती है। अगले दिन ये दोनों फिर से मिलते हैं और बातों बातों में काली चोट चुसाटी से कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम Girl House में जॉब करती हो। ये सुनकर चुसाटी गुस्सा हो जाती है। वो कहती है तू भी कर ले, मैं कौन सा मना कर रही हूँ। तो काली चोट कहता है मुझे चोटें देने आती हैं, तू ही कर। लेकिन कुछ देर बाद ये दोनों शांत हो जाते हैं और रिलेशन में आ जाते हैं। उधर हम लवर बॉय को देखते हैं जो अपना काम कर रहा होता है और उसी दौरान वो एक मस्त सी लौंडिया को घूर रहा होता है। क्या लग रही है, मन तो कर रहा है यहीं पर भाले से ताला मिला दूं, पर वो लौंडिया लवर बॉय को उल्टा सीधा बोलने लगती है और कहती है वो मोटी गेंद काम पर ध्यान दे ले। उसकी बातें सुनकर लवर बॉय बावली गेंद हो जाता है और उसे मारने का दिल करता है, पर वहां पर कई सारे लोग होते हैं इसीलिए वो उसे कुछ नहीं कह पाता। वहीं चुसाटी काली चोट के साथ रिलेशन में आ जाने की वजह से Girl House वेबसाइट पर काफी कम लाइव आने लगी थी, इसीलिए लवर बॉय बाकी लड़कियों से चुसाटी के बारे में पूछता रहता था, जिस वजह से सारी लड़कियां चुसाटी बनकर उससे बात करने लगती हैं। जब ये बात लवर बॉय को पता चलती है तो उसे बहुत गुस्सा आता है और वो अपने ही कमरे में रखे हुए पुतले को चाकू मारकर अपना गुस्सा निकालता है और यहीं से वो डिसाइड करता है कि वो Girl House में जाएगा। पर वो जगह तो बिल्कुल ही सीक्रेट होती है, लेकिन लवर बॉय तो हैकर होता है और वो एक मिनट में वेबसाइट को हैक करके उस जगह के बारे में पता लगा लेता है। जिसके बाद वो उस वेबसाइट के एक रूम मेंबर का पीछा करता है और उस जगह पर पहुंच जाता है। और जब उस आदमी को शक होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है तो वो पीछे मुड़कर देखता है, लेकिन तभी लवर बॉय उस पर हमला कर देता है और उसे जान से मार देता है। यहाँ पर लवर बॉय ने मास्क पहना हुआ था और वो धीरे धीरे करके सभी गार्ड को मार देता है और फिर Girl House के बॉस को बंदी बना लेता है। फिर वो उसे सेक्रेटरी इंचार्ज का पता लगा लेता है और उसके पास जाकर उसे भी मार देता है।
उसके बाद वो Girl House के अंदर जाता है, पर वहां पर किसी भी लड़की को पता नहीं होता कि लवर बॉय अंदर आ गया है। वहीं पर सभी लड़कियां वेबसाइट पर बिजी होती हैं। फिर लवर बॉय एक लड़की के पास जाता है जो कि ड्रग्स ले रही थी, तो वो एक रस्सी की मदद से उसका गला घोटकर उसे मार देता है। वहीं हम एक दूसरी लड़की को देखते हैं जो वेबसाइट पर अपने कारनामे दिखा रही होती है, जिसे काली चोट का फ्रेंड बड़े मजे से देख रहा होता है। तभी वो उस लड़की के पीछे लवर बॉय को देखता है और वो उसे बताने की कोशिश करता है, लेकिन वो लौंडिया उसकी बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। पर कुछ सेकंड के बाद लवर बॉय उसके पीछे आ जाता है और उसे पकड़कर मारने लगता है। उसी टाइम काली चोट भी वहां पर आ जाता है और वो ये देखकर अपने फ्रेंड को पुलिस को कॉल करने को कहता है और खुद चुसाटी को देखने जाता है। पर चुसाटी जब तक Girl House में पहुंच जाती है, वहीं काली चोट का फ्रेंड पुलिस को कॉल करके इसके बारे में बताता है, लेकिन पुलिस उस जगह के बारे में पता नहीं लगा पाती। काली चोट का फ्रेंड उस लड़की से प्राइवेट में बात कर रहा होता है, इसीलिए उन्हें Girl House का कोई भी मेंबर नहीं देख पाता। और जब लवर बॉय दूसरे कमरे में जाता है तो उसे सब लोग देख लेते हैं, पर लोकेशन सीक्रेट होने की वजह से कोई भी कुछ नहीं कर पाता। ऐसे ही एक एक करके लवर बॉय सभी लड़कियों को मार देता है और वो चुसाटी को ढूंढने लगता है, पर चुसाटी उसे कहीं नहीं मिलती। लेकिन चुसाटी लवर बॉय को देख लेती है और वो जान जाती है कि ये मोटी गेंद एक एक करके सभी लौंडियों को मार रहा है, इसीलिए वो अपने रूम में लगे कैमरे को तोड़ने लगती है। दूसरी तरफ काली चोट चुसाटी की फ्रेंड से मिलता है और उससे Girl House के बारे में पूछता है, लेकिन उसे भी Girl House का एड्रेस नहीं पता होता। उधर Girl House में चुसाटी और घुसाटी एक ही रूम में जाकर छुप जाती हैं, पर लवर बॉय वहां पर भी आ जाता है और वो चुसाटी को पकड़ लेता है। लेकिन तभी घुसाटी एक रोड से लवर बॉय के सर में मारती है, जिससे वो बेहोश हो जाता है। फिर वो उसका फोन ले लेती है और पुलिस को कॉल कर देती है। तभी वहां पर Girl House का सिक्योरिटी गार्ड आता है तो चुसाटी उसे ये सारी बात बता देती है, पर तभी लवर बॉय वहां पर आ जाता है और वो उस गार्ड को भी मार देता है। इसके बाद वो घुसाटी को भी पकड़कर मार डालता है। अब पूरे Girl House में सिर्फ एक ही लड़की बची थी, वो थी चुसाटी। दूसरी तरफ काली चोट पुलिस को कॉल करता है तो पुलिस उससे कहती है कि उन्हें उस जगह का पता चल गया है और वो उस जगह पर जा रहे हैं। ये सब जानकर काली चोट भी उस जगह पर जाने के लिए निकल जाता है। वहीं Girl House में चुसाटी एक जगह पर जाकर छुप जाती है जहां पर कोई भी कैमरा नहीं होता, जिससे लवर बॉय उसे नहीं ढूंढ पाता। इसके बाद चुसाटी एक पेपर पर लिखकर लवर बॉय को बेसमेंट में बुलाती है और खुद कंट्रोल रूम में जाकर सभी कैमरा और लाइट को बंद कर देती है और फिर वो एक नाइट विजन कैमरा लेकर एक जगह पर छुप जाती है। और जब लवर बॉय वहां पर आता है तो वो उसे नहीं देख पाता। इस मौके का फायदा उठाकर चुसाटी उसके सीने में चाकू घुसा देती है, लेकिन इसके बाद भी लवर बॉय उसे पकड़ लेता है और उसका गला दबाने लगता है। पर तभी चुसाटी के हाथ में कैमरा आता है और वो उसे लवर बॉय के सर में मार देती है, जिससे वो बेहोश हो जाता है और बेहोश होते ही चुसाटी उस कैमरा से ही लवर बॉय को जान से मार देती है। उसके बाद वो घर से बाहर निकलती है और तभी पुलिस और काली चोट भी वहां पर आ जाते हैं।
और फिर काली चोर चुसाटी के पास जाता है, उसे ठीक देखकर वो बहुत खुश होता है और यहीं पर ये मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों इस मूवी का नाम Girl House है जो कि साल 2014 में रिलीज हुई थी। I hope अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आपको ये मूवी डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम के चैनल से कर सकते हो।